लीडार अपोजिशन अमर बाउरी जी, विवेकानन सिंग जी, मनुज यादव जी, लोपनाद महत्व जी, अमर डिप यादव जी, भाई अभिमनु जी, ओमेश मैता जी, सुनिल साहू जी, भाईयो बहनो इतावर मताओं सबसे पहले मैं आपलों को अभिनंदन देना साता हूँ, हाजारी बाग की जो लोकसभा सुनाव थे, सुनाव की प्रसार अभिजान में जोगडान करने का मेरा भी सोभाईग्व हुआ था, तो सुनाव का जब रिजाल दे रहा था, तो मैं काफी उच्शुकता से देख रहा है, मनीज भाया ने जीत लिया आप लोगों का परिश्वम के कारण, मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना साता हूँ, सुनाव का लोकसभा सुनाव का माहौल, जब सुनाव सुरू हुआ था, तब अलग था, लेकिन सुनाव आगे बारते बारते बारते, लो सभा का सुनाव का माहौल बदल गिया थे और जो एक कॉंग्रेस और उनका जो एको सिस्टेम ने जैसा सरेयन किया कि मोदी जी संविधान को ही बदल देगा पूरा की पूरा जैतना हो सकता था एतना ओ लोगों ने काम किया जो सोज भी नहीं जा सकता था आज आप देखिए दस साल मोदी जी देश का प्रधान मंति रहे संविधान बदलने का तो बाद ही नहीं संविधान दुरुस करने के लिए उन्होंने काम किया लेकिन पॉंगेस ने एक अपप्रसर किया एक कैंपेंड किया हम लोग एक मूद में रहा कि नहीं हम लोग जीत र रहा था हम लोगों को मालूम भी नहीं परा एतना सिस्टेमेटिकली साइलेंटली ओनुक कैंपेंड किया लेकिन एक बहुत बड़ा खाज बाद है कॉंग्रेस ने बहुत प्रयास कि कोई स्थेट में वो सफल हुए लेकिन कोई सारे स्थेट में कॉंग्रेस सफल नहीं जैसे मजधर प्रदेश का ओर आप लोग देख सकता है उहा में कोई असार नहीं परा शतीजगर में कोई असार नहीं परा तेलेंगाना में कोई असार नहीं परा अंधर प्रदेश में कोई असार नहीं परा हमारे उरिसा में कोई असार नहीं परा उत्तराखान हिमासल सबन हम सो सित में सो ही जीता आसाम में सित बरहा इजाफा हुआ और हमारा जार्खान में भी हमने 9 सित जीता जेमें और कॉंग्रेस को पास सित मिले हम लोगों को 9 सित मिले और जब यह 9 सित को बिधान सभा में हम लोग कंवर्ड कर देता हूं तो बावन सीट का हम लोगों को बिजय मिला अभी हमारा लग्जोना साइए कि जो सीट में हमने लोग सभा में बिजय हुआ वो बिजय का जो एक संडेश एसेमली सुनाव तक भी हमें ले जाना है आज आप लोग देखिए लोग सभा सुनाव का समय और बिधान सभा लोग सभा सुनाव में कॉंग्रेस को निरानवववई सीटे मिले तो कॉंग्रेस केंपेइन में बात बोलने में ऐसा माहीर है कि जब 99 संखा दिमाग में किसी को आ जाते है तब ऐसे लग जाता है बार 99 मिल शुका है 100 से तो खली एक ही कौम है अगर हमारा बेटा भी अगर मैट्स में 100 नहीं मिले तो 99 मिले घर में तो मिठाई दिया जाते है बाई मेरा बेटा 99 मिला लेकिन किसी ने यह नहीं बताया कि भाई यह 99 100 से 99 नहीं है यह 542 में उनको 99 मिला है राहुल गांदी अभी संसद में ऐसा खरा होते है कि उनको 99 सौ सीथ में 99 मिला है लेकिन हम लुक साथ जानता हूं कि ओ सौ सीथ में 99 नहीं मिला है और 542 सीथ में निरान्यपई मिले है क्यतना अंतर है आप देखिए पास्व यालिस माइनास 99 कर दिजिए उसका अंदर में क् श्राइब विजेपी को मिला हुआ है राहुल गांदी संसद में मोडी जी को बोलते हैं आप हर सुका है अरे बाबाद दो सुखा है निरान्यपई वाला जीत सुखा है मेरा दिमाघ में लगा यह मैठामेटिक्स राहुल गांदी को कहां से शिखा कि कोई क्यों सिखाना पर बंग लड़ी इस पाकिस्तान में समेठामेटिक्स होगा नैंती नाइन बरा है डौसर सलिस बराथ चोटा हे लेकिन हम लोगा भारत में हुँ भारत का मेठामेटिक्थ यह हम लोग को मानना परेगा बिढ़ान सभा जार्खान में सत्र हुआ हैमन सुरेन अन्त में भासन देता है बोलता है बीजेपी का बिढ़ायक लोगों को कि आप लोग अकले बड़ जितके नहीं आएगा तो ऐसा लगता है कि हमन शुरेन को नोव सिध जिते थे हम लोग पासीद जिता लेकिन वह ड्रामा ऐसे कर दिया कि भाई आप लोग जितके ने आएगा मतलब लोग ससे कyas हा भाई ये तो लोग सभा में जिती लिए है बिढान सभा में भी जिते गा लेकिन सब जानते हैं कोई एकी त्यूशन मास्तर त्यूशन करते हैं कि हारे हारने का बाद भी कैसे मैं जीता हूँ कैसे मैं एक्टिंग कर सकता हूँ त्यूशन मास्तर एकी होगा दो राहुल गंडी को भी सिखा दिया है हैमन सुरेन को भी सिखा दिया है भाई तुम लोग हारे हो लेकिन तुम ल अब एक्टिंग प्रों एजीफ आप लोग जीता है we are मेता जो दिन जर्खान में आये पार्टी करिये ले में भी ऐसा ही महाँ था मैंने इसपूचला भाय आप लोग करें आप लोगों का आप लोग नौजीटा है कि जेमेम नौजीटा है पुले ने साहब हम नौजिता है तब जुलूस निकाला अभी नंदन करो भूट करिया कर।का अभी नंदन करो और तब जाके आगली बार हम लोग औरसी जीटे होगा। लेकिन आप लोग नव को अगर छोटे मानते हो पास को बड़े मानते हो वो अंग तो पकिस्तान में सलेगा वो भारत में नहीं सलने वाला है तो एही हमारा होना सागिए आज आप देखिए हमारा आज में हजरी बाग में क्यों आए काल पर्शू महरम का जूलूस था मैंने सुचा मैंने अभी में जार्खान का सारे जो भी नीउसे में फॉलू कर रहा हूं महुदी में राम नभमी का जुलूस नहीं निकाला दिया जाता है लेकिन महरम का जुलूस निकालता है और पुलीस इसको एसकोट भी करता है और हमारा लोगों को गिराफटर भी करते है तो ऐसे देखने से ऐसे लगता है क्या सस्मूज हम लोग पाकिस्तान बन शुका है क्या पाकिस्तान में राम नभमी का जुलूज बन किया जाते है और महरम का जुलूज को इजाज़द होता है लेकिन भारत में हम ऐसे कभी नहीं बोलता हो कि महरम को बन करो लेकिन राम नभमी आप कैसे बन करेगा ये तु नहीं हो सकता है और महुडी तु छोड़ी जिये पूरा जारखान में महरम का दिन से साथ जगा में पलेस्ताइन का फ्लैग उठाया गिया मैंने पूचा किसी को अमर भाई को केसेज हुआ है की नहीं पुलेश। का यह स्टेटमेंन है कि बच्चा लोगों ने अपलाग उठाया अरे मान लिया बच्चा लोगों ने फ्लैग उठाया लेकिन बनने और तो बड़ा बेख्टी होगा होगा की नहीं है ऐसे लोगों को सोचते है कि हम लोगग का दिमाट में कुछ नहीं है कि हम बहुत की लिखा पर हम लोगत का नहीं? कि फ्लैकक बच्छा ने उठाया? केस नहीं होगा! तो फ्लैक किस ने बनाया? इसको पकरो इसको जेल में ढह cream 60 पूमग था कितना जगा में पिलिस्ताइन का फ्लैग निखाला होगा इस बार सार पाथ जगा में निकाला अगली बार बीजेपी सवकार नहीं आएगा तो यह 10 होगा पुन्धर होगा 20 होगा शुरुवात कर लेते हैं फिर ओलुक चोटे नहीं आज ऐसा ही हमारा हालत है मैं तू देख रहा हूं किसलिए हमारा प्रदेश और बंगल भी इसी का इसी कार हुआ है और अभी जार्खान को भी अलुक लाइन में लगा लिया है हमारा हमेशा साभरकर जी बोलते थे कि हमारा दर कोई क्रिस्टियान और मुसल्मान से नहीं है हिंदू को डुबला कर देते हैं आज हिंदू को डुबला करने वाला रहूल गांडी मुसल्मान नहीं है वह हिंदू ही दिन भर तुईतार में खिलाप में हिंडू का खिलाप जो बोलते रहते हैं वो मुसल्मान और क्रिस्टियान लोग नहीं होते हैं ज़्यादा सा ज़्यादा वो लोग हिंडू ही होते हैं हमारा जो समय सा है हमारा जो एक तरफ का हिंडू लोग है में ओलुक को लाते हैं ओलुक को संग्रेक्षन देते हैं आज आप लोग देखिए महुडी में जो घटना हुआ कि महरम को प्रोटेक्शन देने वाला पुलीस ओफिसर को कोई अधिकारी मुसल्मा नहीं होगा लोग हिंडू ही होगा कि यह हमारा सबसे डुक की बाद है आज बीजेपी हम लोग हिंडू का बारे में बोलता हूं और लोग बोलता है आप लोग को मीनियत हैं अरे हम हिंडू का बारे में बोलता हूं हम मुसल्मन का एगेंस नहीं बोलता हूं अभी मेरा लोकना जी से बाद हुआ कि हमारा कोई आज हिंडू बहुत बढ़ा है हिंडू का डिल बहुत बरा हों कि महारम का प्रोसेशन बंद करो हमने क्या बोला हों कि हमारा राम नबमी का जुलूस निकाल शुका था अभी भी गाउं का बाहर में है। खाली पास लोगों को इजाज़त दीजिए, फ्लैक को बिधी बड गाउं का अंदर ले आना है, राम नभोमी का फ्लैक अभी भी बाहर में है, गाउं का बाहर है, इससे ज़्यादा रिजनेबल कुन हो सकता है, पास लोगों को खाली अनुमोटी दीजिए, हम लोग कोई अप है, उनको बिधी बड हमें अंदर लाने दीजिए, गाउं का अंदर, और हमें जुलूज भी निकालना नहीं है, खाली पास लोगों को अनुमोटी दीजिए, उससे ज़्यादा रिजनेबल कुन हो सकता है, हम हिंदू है, इसलिए हम रिजनेबल है, लेकिन आप दूसरा लो को अगर SPDC बुला के बोलते हैं, देखो, यहां में कानून का प्रोब्लेम होगा, इस बार आप लोग जुलूस मत निकालिये, खाली दो लोग, तीन लोगों ही, आप लोग प्रती की रूप से इस काम को कर लिजे, हम लोग मन लेए, किसलिए, हम लोग हिंदू है, हम लोग स करना जानता हो, लेकिन हम हिंदू हो, हम मुसलमान हो, हमारा देश भारत है, आप कुछ जंदा उठाना है, तो भारत का जंदा उठाओ, आप पलेस्ताइन का जंदा आप क्यों उठाएगा, क्या पलेस्ताइन में भारत का जंदा उठाने उनुमोटी देगा, क्या कोई अनुमोटी देग देगा अगर ओलूग नहीं देटा है तो हम लोग क्यों देना है आप लूग को भी हम मिठाई भेजूँगा आप भी हमें मिठाई भेजिए हमारा मुट्री बनते रहेगा कोई अपटी नहीं है लेकिन आपका फ्लैग कुन उठाता है हमारा ही लोग हम एक दम हमारा दिल कला हो जाते है और पाकिस्तान जितने से हम लोग मिठाई डिस्ट्रिबीशन करता है अरी यह संग्विधान है आप जो लूग संग्विधान का कसम खाते हैं जो लूग बोलते हैं कि हमारा हमारा संग्विधान रक्षा करना है इसलिए हमने कॉंग्रेस यह जो लोग पेलेस्ताइन का फ्लैग उठाया यह क्या संग्विधान का अभमनना नहीं है संग्विधान ऐसे रख्षा करना होता है अगर हैमन शुरेंजी को संग्विधान को सस्मुष रिक्षा करना है एले सकरो यह लुगु को Hagpurش नहीं करते हो तो हम को क्या लगेगा कि आपका संगborgidhan का उपर कोई सनमान नहीं आप संगborgidhan का ड्रामा करते हो आप संगborgidhan का आप नाकत करते हो भाई और बहनों हमारा विद शवा certainly में एन जी एकुव बीजेपी formulated घिताना लोक्सभा में मोटीजी जिताना जतना जरूरी था उससे ज्यादा जरूरी है जार्खानमे सरकार बनाना किसलिए जार्खान में इस बार हमारा सरकार नहीं बनेगा आगली बार मेरा बात मांगे रखो पेलेस्टाइन का फ्लैक कम से कम सौ जगा में महरम का दिन लह रहेगा और कितना घुस पेठी आएगा हाई कोड़ बोलता है कि आपका संथाल परगना में घुस पेठी आ रहा है आप एफिद एफिद दो जुनियर ओफिसर को भेज देते हैं एफिद एफिद देने के लिए कोई सिंसियर नहीं है यह भारत सरकार का जिम्मेदरी है अरे जर्खन में जो लोग बसा हुआ है वो लोग सियार्पी उठाएगा कि जर्खन पुलिस उठाएगा हमें सरकार बनाने सुझुक भीजिये हम आपको उठा के दिखा-देता हूँ क्या काम करना है हम लोग आपको करके दिखा-देता हूँ आज आप देखिए सहयाग पुलिस लोगों को कैसे मारा गिया कैसे पिटा गिया काल पर्षो हमारा सस्मूज बीजेपी कारिया कर्टा अंदुलन करेगा अंदुलन तो डेमोक्रेसी में होता है आज जो सहयाग लोगों को पिटा गिया थाल हमें भी पिटा जाएगा काल पर्शु हजरी बाग में बसेत्तुर घंता तक हमारा राम नभुमी का प्रसेशन होता है आके बोलेगा इसको 48 घंता करो नेक्स ताइम बोलेगा 27 घंता करो फिर बोलेगा ऐसे देशे करो तो समाज ऐसे नहीं होते है भाई और बहनों हम लोग को पूरा संघर्ष करना है ह हम किसी का एगेंस में नहीं हो लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम हमारा अधिकार कुछ खो जाओंगा एक बार हमने अधिकार चोड़ूंगा तो बाद में हमारा कुछ अस्तिक्त नहीं रहे है हम किसी का खिलाप नहीं है हम कभी नहीं बोला था कि महरम का प्रसेशन नहीं होना सब्सक्राइब हमने क्या बोला था कि राम नभोमी का फ्लैग उहां पस्लाने का हमें इजाज़ दिए इससे ज़्यादा रिजनेबल कुन हो सकता है तो इसलिए आज ही हम संकल्प लेता हूं अगले बार जार्खान में बीजेपी का सरकार होगा बड़ा धूम्ध हमसे हम महुवी में राम नभोमी का सुभा इत्रा करूंगा बड़ी धूम्ध हमसे करूंगा लोकना जीम उसको बुला लेगा तो अगली बार में भी आ नभोमी का दिए और हमें देखता हूं हमें बढ़ा देते हैं जाई सीराम बोलने के लिए किसी ने किसी को माना नहीं कर सकता है गंधी जी वी उनका जीवन का लाज सब भी राम ही है अगर कॉंग्रेस गंधी जी को मानते है तब जाई सीराम बोलने का ओ माना नहीं कर सकता ह लेकिन आजकाल कंग्रेस जय सीरहम बोलने से भी अलुग नाराज हो जाते मक्लब और महत्मा गांधी को भी नहीं मानते है गांधी जी कालास सुर ट गांधी जी कालास सुर क्या था थो डिल जों के ब利येả dłाई धूरा राहुल जी का दिमाग कम जाना साई है उन्होंने बोला मैं शिप जी का भग्ध हूँ, शिप जी का मूटी वो पार्लेमेन में लेके आया, लेकिन हिंडू शिप जी को दर्शन करने जाते हैं, हिंडू शिप जी को पदर्शन नहीं करता हैं, राहूल ने पदर्शन किया, हम लोग शिप जी को दर्शन करता हैं, यह यहीं हँ में राहल गांधी को बोलना साथ आँओ आप भी जय्सीरामा बोली है और किसी को मंणा मत करवाई है लास्ट टाइम भी प्रसेशन निकाला जब लोगों ने जाई सी राम बोला हला शुरू हो गया जाई सी राम हमें बोलने वाला नहीं है हमारा देश का फादर ऑफ दा नेशन गांडी जी भी राम का जाइकारा बोलते थे आए मुझको जो लोकनात जी ने बताया कि जाई सी राम बोला ने जाई सी राम मत बोलो अरे भारत का जो हमारा जो देश का पिता है फारए अगर एम बोलते है और आम हम तो हिंदु मुसल्मान सब को बूलना सब्फिक हम तो गान्धी जी का ही बेटा बेती हो नłęगे अंगल गांधी जी फार्ड़फ the nation अगर और आम बोलते हैं मतलब हम लोग सब उनका बेटा बेती हो हिंडू मुसल्मान हमको सब राम का जाइकरा बोलना सब एसा महल हमारा डेस में होना सब और हमारा कोई प्रोब्लम नहीं हम सब धरम को समझ हम सनमान करता हूं लेकिन इसका मतलब तो यह नहीं होगा ना कि हम कि मारा तमाम मंदिर हम बंद कर दूंगा यह तू नहीं हो सकता है तो इसलिए इजवार का सुना हमारे लिए बहुत इंपोर्टंट है बहुत ज़रूरीए जो महुदी में हुआ है और गाव में हों हमें रुकना है कि हमें जार्फन का बिकास यहारव का उथ्थान का याوي आज ऐसा होता है जारखान का बालु यूपी विहार का लोग मकान बनाता है हमको बालु नहीं मिलते हैं मकान बनाने के लिए ऐसा स्थिती हो गया देश का कोई प्रडेश में ऐसा स्थिती नहीं है तो आप लुग सोपलुग मिल के पूरा काम कीजिए मनीज भाया के लिए जतना काम किया था आगे उसका दुगुना काम कीजिए कि इसलिए जार्खान में सरकार बनाना हमारा सबसे ज़्यादा जुरू है दिल्ली में सरकार बन शुका है जैर्खान में सरकार बनाना है डाविल इंजिन का सरकार होगा ये सारे समझ से अपने आप समाधान होगा अगली बार हम लोग सब महोदी जाओंगा और राम नभावी का जुलूस निकालूंगा बहुट-बहुट ढरना बाद जाए हिन बंदे बहुत बहुत धन्यवाद दीर लाचित बर्फुकन के वंसर्च मार्क अमठ्या के पूर्ट्र अदमने हमन्त विश्वा सरमाजी के संदेश कुने के हम सब अपने एच्छेंटर पुनाएं के और इस सभाव के समाफ़ के लिए बढ़ी के पूर्वी नहीं है आदमने हमन्त व आपी दंसा पाठी के सहरा में यह जो मीठा लग नाव कुछाथ पूंडेब के लाग्तुराइप साथ देगाँ अधिसर दालेकित सुछाथ का इसकार परवादा आता है पुछार का कि अधिकास को कि अधिकत में आρα है प्लाहिए कि अधिक्ड कर्मा साह था कि हमारा हिंदू समाज का एक छोता दिमान था कि हमारा राम नवमी का जो फ्लैग है इसको आप लोग गाव आने का इजाज़त दीजिए और अगर पास बैक्ती को भी आप इजाज़त देते हैं हम लोग खूज है लेकिन हिंदू समाज को ओ इजाज़त नहीं मिला लेकिन बाकी लोगों को महरम का जुलूस निकालने का भी इजाज़त मिल गिया है ठीक है आज आपका सरकार है आप जो कर रहा है अगली बार जब जारखान में विजेपी का सरकार होगा हम लोग सब जाके राम नभमी का जुलूस निकालूंगा विद्धा पर्मिशन अब दा लोग तेखिये कोई मुड़ा पुराना नहीं है राम के लिए मुड़ा क्या पुराना है हर दिन का ये फ्रेस मुड़ा है मैं बोला ना महुदी तो भारत में ही है ना तो राम का बढ़ा कहा होते है राम को रुकने का इजाज़त किसको होते है हमारा डेस का जो फाडर अब दा नेशन होते थे बापु जी बापु जी भी क्या बोलते थे गूली खाने का बाद भी ओ बोले थे है राम तो हमारा डेस में राम को कोई बढ़ा दे सकता है क्या सल्यूशन कुछ भी नहीं है सल्यूशन बिज़ेपी सरकार आएगा एक बार टू सल्यूशन निकाली गिया था कि तिरंगापटाका का प्रोसेशन निकालो सल्यूशन तु हो एगिया था लेकिन ये solution जे-म-म सरकार होने नहीं देते हैं इस लोगों को भोट से सिंटा है तुस्ति करन का राजनिटी है तो हमें ये तुस्ति करन का राजनिटी का खिलाब हमें आवाज उठाना है से सजबा में फिलिस्ताइटी जणडा उठाये गया जो भारत बर्ष का संगळिधान का संबान करते हैं ऐसे जो लोग बोले थे क्या बोले थे हेमंसुरेन जी ने उनका पार्टी ने क्या मोडि जी अने से संगळिधान का खत्रा है संग्विधान में क्या इजाज़त है फिलिस्टाइन का फ्लैग उठाना आज अगर हमन सुरेन जी संग्विधान को संबान करते हैं तो जो लोग फिलिस्टाइन का फ्लैग उठाया ये लोगों को आप एरेस करो अनुधाइब देखिये भासपा का स्थेथ भी पहले कोंघरेश ली ठाइन शुरूआत कोंघरेस नहीं यह विल्यूर करके गिया है कोई भासपा सरकार ने मद्रसा नहीं बनाया कोंघरेस नहीं मद्रसा बनाके गिया है और अभी हम लोग मद्रसा को मेह साथ सब्श मirie मद्रासा बन किया और बहुत कुछ कम हमारा स्टेथ में हो रहा है संस्कृत देवभासा है संस्कृत में भारत बर्स का गुनानु किटन होते हैं हमारा नद नदी हमारा भोगल का गुनानु किटन होता है कोई अगर बोलता है संस्कृत और मद्रासा समान है और कुछ नहीं जा जयाते हैं संघ्सक्रीत में एस्ट्रोनोमी पढ़ाये जाते हैं था संभस्क्रीत में हिव्मेनीटी का बाद बुला जाता है solid छादा है कोई लोगे नई समझ किए अगर हिंदू संग्स्क्रीक्ट अशा को इक्वेल करना साथ है उसका ज्यान का उपर मेरा खुट का डाउड हो जाएगा तेकि जिस रूप से जिस रूप से पुलिस सहाय का उपर लाथी सर्स किया गिया है बहुती निंदनिया है हैमन सुरेंजी ने सुनाओ का पहले बोला था कि उनका जॉब रेगुलराइज करूँगा अगर आपने बोला था तो आपको करना साहिए आप नहीं बोले थे तो अलग बात था लेकिन आपने बोला था कि मैं रेगुलर करूँगा अगर आप बोले थे तो उनका ये लेजिटिमेट दिमान होते है कि भाई सुनाओ का पहले मुश्कु करके दीजिए लाठी मारना ये तो कोई निती का बात नहीं हुआ अगर आप नहीं बोलते थे तो अलग बात है लेकिन आप बोले थे तो आपको आज उनको रेगुलराइज करना साहिए मैं कल सुबे जो हस्पिटाल में है उनको मिलूँगा लेकिन जहां एजिटेशन हो रहा है उहां मुश्कुल जाना ठीक नहीं है मैं एक अलग प्रडेस का मुख्व मन्त्री हूँ लेकिन हस्पिटाल में जो लूग है ओ लूग को मिलने के लिए मैं प्रयास करूँगा कल सुबे सुनाव में का भाइब बिजोएं होना साइए जारखान का भविश्य के लिए बिजेरी सरकार बनना बहुत जोरूरी है तो यह थी ततकि का जनता को गरना है मैं क्या कर सकता हूं य anh का जिम्मेदर्ध है करने का का जैर्खान का जनता है हम लुग तो कहाली पहर नहीं दे सकता हूँ देखिये हमारे जब मैं जार्खान में आते हूँ जरूर शिकरोती का खर्षा तो थुरा बहुत तो होता ही है जार्खान सरकार का असाम गवर्मेंट ने निनने लिया है कि जो भी खर्षा होगा असाम गवर्मेंट रिइंबर्स कर देगा किसलिए मेरा सिकुर्टी का जिम्मेदारी असाम गवर्मेंट का ही उठाना है अब जेमिन को कहना है कि आप पार्टी को इचाए के रुपना आते हैं इसलिए देखिये में जहां भी जाओ जैसे आज राहुल गांधी घुमते है डेजबर राजदिटी के लिए तो राहुल गांधी का खर्षा कुन उठाता है आप जेमिन को पूशिये जब हैमन शुरेण जी सीएम नहीं था बीच में दस दिल उनका जो सिकरुती था वो कुन उठाया खर्षा तो ऐसा अगर अबास्तु भी कोई प्रस्न करता है तो उनका क्या उत्तर है अब बटाईए अज ज़ा प्रियंका गांधी डेश में घुमते है उनका पिसे सिकरुती जाते है उनका खड़सा कुन उठाता है आप ऐसे बोल रहे हैं कि हम तो दूसरा लेखिए हम तो इहां मेहमान का नाते आया हूं तो मेरा यह जिम्मेदारी बनता है मेहमान को क्यों कस दो